Now we will discuss about food and meal time. Class में आपके पास हर तरह के बच्चे हैं, उसमें कुछ नॉर्मल हैं, कुछ थोड़े स्पेशल हैं, कुछ की कुछ और ज़रूरत है। अब इनके Food और मील टाइम की बात हो रही है, तो खाना जो है ज़ाहिर है वो भी मुख्तलिफ होगा, हर कोई अपने घर से मुख्तलिफ लंच लाएगा या अगर इदारा उसके लिए कर रहा है कोई एफ़र्ट, दोनों सूरतों में यहाँ पे भी किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं किया जाएगा, क्योंकि हर तरह के बच्चे हर तरह के रिसोर्सेज से आएंगे और मुख्तलिफ एबिलिटीज़ के साथ आएंगे, वो खाने को किस तरह से लेते हैं। Uh, जैसे Buddhist are sometimes vegetarian but not always. We are talking about an international scenario कि अगर इंटरनेशनल सिनेरियो में हम देखें मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग किस तरह के खाने खाते हैं, तो हर मज़हब और हर कौम के लोग मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें पसंद करते हैं। uh, जो क्रिश्चियंस हैं वो भी आपको पता है कि some groups avoid certain food, कुछ Food वो लेते हैं कुछ नहीं लेते। हिंदूज जो हैं वो खाली वेजिटेरियन होते हैं। और इसी तरह जो कुछ भी होगा, चाहे वो किसी कल्चर से ताल्लुक़ रखा रखता हो, चाहे किसी स्पेशल क्लास से ताल्लुक़ रखता हो। देखिए ऐसा भी तो होता है ना, जब बच्चे अपना लंच खोलते हैं, कुछ थोड़ा बेहतर Food होती है, कुछ आप जो जिसको समझा जाता है कि वो इस तरह की Food है कि वो ज़्यादा कॉस्टली नहीं है या उसका जायका अच्छा नहीं है, तो बच्चे आपस में एक दूसरे से मजाक कर रहे होते हैं, एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे होते हैं, या किसी को ख़ास तनकीद किया जाता है कि वो पराठा क्यों खा रहा, ब्रेड क्यों नहीं खा रहा, या उसके पास केक क्यों नहीं। तो ऐसा कुछ नहीं क्लास के अंदर होगा, सबके साथ बराबरी का सलूक किया जाएगा, सब मिल बैठ के खाएंगे, मिल बैठ के शेयर करेंगे। हाँ, एक चीज़ का हमें ये ख्याल रखना है कि कोई ऐसी ग़िज़ा जो किसी बच्चे के लिए मुनासिब नहीं, उसको बीमार कर देती है या उससे उसको एलर्जी है, तो उसको हम अवॉइड करेंगे, और उसको भी बड़े अच्छे तरीके से, यानी डिसरिस्पेक्टफुली नहीं, बल्कि बच्चे को अवेयरनेस दी जाएगी, उसके पेरेंट्स को अवेयरनेस दी जाएगी। मसलन आजकल के दौर में ही जब बच्चे सुबह लंच लेके आते हैं घरों से, तो उसमें बहुत सी बाज़ार की बनी हुई चीज़ें हैं या तली हुई चीज़ें होती हैं या इस तरह की नुकसानदेह, तो फिर बेहतर ये है कि वालिदैन के साथ मीटिंग करके तो हमारे एजुकेटर्स उनको बताएंगे कि हेल्दी फूड्स बच्चों के लिए क्या है और क्या हेल्दी ऑप्शंस हो सकती हैं, तो वो अपने अखराजात के अंदर रहते हुए कौन सी चीज़ें बेहतर तौर पर उनको भेज सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह जो हमारे डिसेबल या स्पेशल बच्चे होंगे उनके लिए भी ज़ाहिर ऐसी Food होगी जो उनको नुकसान ना दे, जिसको आसानी से वो हज़म कर सकें और बाद में उनके लिए किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो। हाँ, ये ज़रूर है, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि सब जब मिल बैठ के खा रहे होंगे तो कोई किसी का मजाक नहीं उड़ाएगा, किसी को कमतर नहीं समझा जाएगा और किसी को खाम खा में क्रिटिसाइज़ नहीं किया जाएगा कि आप ऐसा क्यों खा रहे हैं, अच्छा आप तो ये खाते हैं, आप ये कैसे खा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं होगी। An intolerance to particular food causes discomfort and sometimes in minor symptoms of the disease. तो जैसे मैंने अर्ज़ किया, कई दफ़ा ऐसे भी होता है कि जो ग़िज़ा बच्चे खा रहे होते हैं वो बज़ाहिर दिखने में उसका कोई नुकसान नहीं, लेकिन किसी एक बच्चे को उससे इंटॉलरेंस होती है।
तो उसको हमने अवॉइड करना है, क्योंकि जब शेयर कर रहे होते हैं ना, जैसे मैंने अर्ज़ किया, खुद एक खुराक तो वो होगी ना जो बच्चा खुद लेके आ रहा है, या इदारा समझता है कि उसको क्या खुराक देनी है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जब हम बच्चे छोटे शेयर कर रहे होंगे तो वो किसी को इस तरह की चीज़ दे सकते हैं जो उनको तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, लेकिन साथ वाले को पहुंचा रही होती है, उसके लिए ठीक नहीं, उसने कभी वो नहीं खाई। तो इन चीज़ों को हमें पहले से देखना है और बच्चों को रिस्पेक्टफुली समझाना है कि भाई कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप दूसरों को दे सकते हैं और कुछ आप नहीं दे सकते। और अगर कोई नहीं ले रहा तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो आपकी तरफ डिसरेस्पेक्ट शो कर रहा है, बल्कि वो उसको ठीक नहीं पड़ती। तो हमें उनकी सेहत का भी ख्याल रखना है, लेकिन हमें उनके एक साथ मिल बैठ के खाने के कल्चर को भी फ़रोग़ देना है और हमने एक इक्वालिटी का पूरा एनवायरनमेंट जनरेट करना है जिसमें कोई किसी पे फ़ौकियत ना रखता हो और कोई किसी को हकीर ना समझे। ये दो बातें बहुत अहम हैं।